Hello everyone, welcome to Catalyst Centre of Excellence YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ आपको कि कितने क्वेश्चन सफिशिएंट हैं अगर आप C S I R NET J R F examination में JRF सिक्योर करना चाहते हैं। सबसे ज़्यादा कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन आज की डेट में यही है। आप सभी को पता है सेवनटीन फेब को आपका पेपर है, तो सभी के दिमाग में ये चीज़ें चलती रहती है कि कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट करें हम पार्ट ए में, पार्ट बी में या फिर पार्ट सी में। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Dr Shama Shukla और मैं कई सारे वीडियोस आपके लिए लेके आती रहती हूँ लाइफ साइंस से रिलेटेड। तो आज बेसिकली हम लोग इस पे डिस्कस करने वाले हैं कि कितने क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करें तीनों सेक्शंस में, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है आपके लिए जब क्वेश्चन पेपर आपके सामने आता है। ओके, तो पहले थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। I think सभी को आइडिया भी होगा, बट फिर भी एक चीज़ हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है इसका पैटर्न क्या है, कितने क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं और कितने क्वेश्चंस एक्चुअल में आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। फिर मैं आपको बताऊंगी कि एक्चुअली में कितने क्वेश्चंस हमें करने चाहिए, ठीक है। तो अगर हम लोग पार्ट ए की बात करें, I hope सभी को पता है कि part A consist of twenty questions and out of which you have to attempt only fifteen questions, maximum पंद्रह क्वेश्चन आप कर सकते हैं यहाँ से। पार्ट बी की अगर हम लोग बात करें, इसमें you will get fifty questions and you have to attempt thirty five questions from part B. Part C की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे आपके पास बहुत सारी सारी चॉइसेस होती हैं, केवल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आपको पार्ट सी से अटेम्प्ट करने होते हैं, क्वेश्चंस आपको मिलते हैं सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो ये टोटल बात हो गई कि कितने क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होते हैं हर एक सेक्शन से। अब पहला सिनेरियो लेके चलते हैं हम लोग, है ना। अगर फर्स्ट सिनेरियो हम लोग लेके चलें, being a science background student या being a life science background student, हम ये मान के चल रहे हैं कि आपने पार्ट ए में केवल और केवल फाइव क्वेश्चंस अटैम्प्ट करे, फाइन। केवल अगर आपने फाइव क्वेश्चंस अटैम्प्ट करे, पंद्रह क्वेश्चंस करने होते हैं, मैं बहुत लोअर साइड पे लेके चल रही हूँ, तो आपको मिल जाएंगे टेन मार्क्स, ठीक है। पार्ट ए में आपको पता है ये क्वेश्चंस आपके पार्ट ए और पार्ट बी के टू मार्क्स के होते हैं और पार्ट सी का जो आपका क्वेश्चन होता है ये फोर मार्क्स कैरी करता है। I hope ये सभी को आइडिया होगा। तो यहाँ से आपको मिल गए टेन मार्क्स। अब बात है, बात आती है पार्ट बी की। सपोज यहाँ से आपने क्या किया, पार्ट बी में आपको, आपको पता है कि पार्ट बी में क्वेश्चंस इन्फॉर्मेशन बेस्ड आते हैं, मेजॉरिटी क्वेश्चन जो आपके होते हैं वो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन पे होते हैं। अगर आपको क्वेश्चन पता है, वो कॉन्सेप्ट याद है आपको लिटरली, तो आप कर पाएंगे, या फिर आपको वो क्वेश्चन स्किप करना पड़ेगा। तो हम इस साइड पे मान के चल रहे हैं कि पार्ट बी आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट है। उस केस में हम मान के चल रहे हैं कि आपने आउट ऑफ थर्टी फाइव जो करने थे आपको एक्चुअल में, उतने में से केवल आपने बीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करा। फिर मैं लोअर साइड पे सपोज लेके चल रही हूँ, तो यहाँ पे आपको सब क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो you will get forty marks from section B.
नेक्स्ट आते हैं पार्ट सी पे, जो कि कॉन्सेप्चुअल होता है। अगर आपको कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग है तो पार्ट सी से आप अच्छे खासे मार्क्स ले आ सकते हैं, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग भी होती है अनडाउटली वन फोर्थ सभी में, तो यहाँ पे भी आपका वन नंबर डिडक्ट होगा। इन दोनों में आपका पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव होगा, आपको पता है, ठीक है। तो पार्ट सी में अगर आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं सिंगल तो आप चार नंबर उससे पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज हम लेके चल रहे हैं कि आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी थी और सेवेंटी फाइव में आपके एरिया के ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस आपको मिल गए, ठीक है, ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस मिल गए, तो कितने करेक्ट हो गए आपके, टोटल मार्क्स कितने आपके हो गए, twenty four into four that is is equal to ninety six, ठीक है। अब हम लोग अगर इस इसको टोटल करें तो इस कंडीशन में नाइन्टी सिक्स, टेन एंड फोर्टी, ये आपका हो गया वन फोर्टी सिक्स, ठीक है। उस केस में जब हमने पार्ट ए से फाइव कम, पार्ट बी से ट्वेंटी और पार्ट सी से ट्वेंटी फोर क्वेश्चन अटैम्प्ट करें, ठीक है। अब ये बात हो गई वन फोर्टी सिक्स मार्क्स हमको मिल गए किस कंडीशन में, जब पार्ट ए के सभी क्वेश्चन सही थे, पार्ट बी के सभी क्वेश्चन सही थे और पार्ट सी के भी सभी क्वेश्चन सही थे, केवल उस कंडीशन में you will get one forty six marks. लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं होता है। ये एग्जाम आपका नेगेटिव मार्किंग बेस्ड एग्जामिनेशन है and I am pretty sure किसी बच्चे ने कितनी भी अच्छी प्रिपरेशन करी होगी, बट यहाँ पे टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का मार्जिन हम लोग लेके चल रहे हैं नेगेटिव का, कि सपोज आप बहुत श्योर थे लेकिन बाय मिस्टेक कोई गलती आपने ऐसी करी, ऑप्शन बी की जगह आपने ऑप्शन सी चूज कर लिया, ठीक है। या कई बार आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो गए और आपने गलत क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया और आप उस क्वेश्चन का आंसर गलत करके चले आए, तो उस कंडीशन में हम मान के चल रहे हैं कि आपसे टेन या मैक्सिमम फिफ्टीन मार्क्स, ठीक है, इतने आपके गलत हो गए, या मैक्स टू मैक्स आप ट्वेंटी तक ले जाइए जो मैक्सिमम हो सकता है, अगर प्रिपरेशन आपकी बहुत अच्छी है, आपने प्रॉपर मॉक टेस्ट दिए हैं, पहले से आपने इस चीज़ की प्रैक्टिस की है, नेगेटिव चीज़ों का कंट्रोल किया है, तो इतना होने के चांसेस कम होते हैं। फिर भी अगर हम ये सिनेरियो में मान के चलें, मैक्स टू मैक्स नेगेटिव की बात करें, तो यहाँ पे भी one forty six minus twenty you will get one twenty six, एक सौ छब्बीस नंबर आपको मिल जाएंगे। और अगर आप पुराने साल के जो है कट ऑफ लिस्ट को देखें, JRF की कट ऑफ लिस्ट को देखें, तो कभी भी आपका जो कट ऑफ है JRF का वो वन ट्वेंटी से ज़्यादा एक्सीड नहीं किया है, ठीक है। वन ट्वेंटी से ज़्यादा कभी भी आपका कट ऑफ, मैं मैक्सिमम की बात कर रही हूँ, मैक्सिमम की, ठीक है। तो अगर आप वन ट्वेंटी सिक्स भी लेके चल रहे हैं तो आप आराम से इस एग्ज़ाम में JRF सिक्योर करेंगे, JRF क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। तो ये बात हो गई कि फर्स्ट कंडीशन की। अब ध्यान दीजिएगा कि पार्ट जो सेकंड सिनेरियो हम लेके चल रहे हैं, मान लीजिए कि पेपर जो पार्ट बी था वो आपको ज़्यादा इजी लगा, पार्ट सी आपको थोड़ा सा टफ लगा, है ना। तो पहले से दिमाग में आपको एक रफ स्कोर लेके जाना है, लेकिन ये नहीं लेके जाना है कि मुझे पार्ट बी ही ज़्यादा अटेम्प्ट करना है या मुझे पार्ट सी ही ज़्यादा अटेम्प्ट करना है। ये आप डिसाइड करेंगे पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल देख के। अगर पार्ट बी ज़्यादा डिफिकल्ट है तो आप पार्ट सी पे ज़्यादा क्वेश्चंस करेंगे, अगर पार्ट सी डिफिकल्ट है तो ऑब्वियसली आप पार्ट बी में ज़्यादा क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये मैंने बात की फर्स्ट कंडीशन की। सेकंड सिनेरियो अगर हम लें, यहाँ पे भी मैंने पार्ट ए के लिए टू, अ, फाइव क्वेश्चंस ले लिए, टेन मार्क्स हमको मिल गए। पार्ट बी के लिए सपोज आपको ज़्यादा आ रहा था, आपने चीज़ें जो याद करी थी, जो पढ़ाई आपने की थी, जो भी यूनिट्स आपने कवर की थी, उससे सपोज ज़्यादा क्वेश्चंस आ गए और आपको मिल गए सपोज ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चंस आपने सही कर दिए, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चंस आपने सही कर दिए और सभी के सभी सही हैं, तो you will get fifty two marks from part B. और जब आप पार्ट सी पे गए तो हो सकता है कुछ कॉन्सेप्ट थी जो आपको नहीं समझ में आई, कोई ग्राफ आप इंटरप्रेट नहीं कर पाए और आप पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन नहीं कर पाए, आपने केवल और केवल ट्वेंटी वन क्वेश्चन सपोज अटैम्प्ट करे, ठीक है, ट्वेंटी वन क्वेश्चन केवल अटैम्प्ट करें पार्ट सी से, तो आपको कितने मिल जाएंगे, एट्टी फोर, ठीक है, एट्टी फोर मार्क्स आपके हो जाएंगे पार्ट सी से। फिर हम लोग अगर इसको कैलकुलेट करें तो अगेन eighty four, fifty two and ten, ठीक है, सिक्स हो गया एंड वन फोर्टी सिक्स। स्कोर आपका वही है, बट मैंने क्या करा है, अगर बी इजी है तो बी करना है ज़्यादा, सी इजी है तो सी से ज़्यादा करना है, क्योंकि हमारी जो मार्किंग होती है, I hope सभी को आइडिया भी होगा कि आपकी जो स्कोर की, अ, मतलब स्कोर आपका जो किया जाता है कैलकुलेट, वो ए बी एंड सी तीनों को मिला के किया जाता है, कोई भी पर्टिकुलर सेक्शन आपका क्वालिफाइंग नहीं होता है। तो आपको इंश्योर करना है तीनों के मिला के आपके इतने मार्क्स आए कि आप क्वालिफाई कर जाएं एग्जामिनेशन, ठीक है। तो सेकंड कंडीशन ने मैंने लिया, उस कंडीशन में कि पार्ट सी थोड़ा सा डिफिकल्ट है, आपने ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आप अटेम्प्ट कर पाए। फिर हमने क्या स्कोर किया वन फोर्टी सिक्स, अगेन कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं अगर हम लेके चल रहे हैं तो ये स्कोर आपका आ रहा है। अगर हम लोग मैक्स टू मैक्स ट्वेंटी मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे भी कर दें, again you will get one hundred one twenty six marks, ठीक है, वन ट्वेंटी सिक्स मार्क्स अगेन अच्छा स्कोर है, आप आराम से क्वालिफाई करेंगे। और मैं ये मान के चलती हूँ कि जो बच्चा ढंग से प्रिपरेशन करा है, जिसने अच्छे से तैयारी करी है, मॉक टेस्ट ऑलरेडी दिए हैं, प्रॉपर टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी है, प्रॉपर से टेस्ट दिए हैं, तो twenty marks is too much. Ten के अराउंड मैक्स टू मैक्स आप नेगेटिव करेंगे तो वन थर्टी सिक्स के अराउंड आपका स्कोर होगा, ठीक है। बट मैं वो वर्स्ट सिचुएशन लेके चल रही हूँ कि सपोज आपने बहुत सारे क्वेश्चन गलत कर दिए, है ना, तो उस कंडीशन में भी आपका एग्जाम ये क्वालिफाई होगा, क्योंकि नेगेटिव मार्क बेस्ड एग्जामिनेशन में कभी भी हम ये मान के तो नहीं चल सकते हैं कि हम वन ट्वेंटी सिक्स करें और वन ट्वेंटी सिक्स मार्क्स हमको मिल जाए, या हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन हम अटेम्प्ट करें और हंड्रेड मार्क्स हमें मिल जाए। ये तो नहीं होना है, ये तो बिल्कुल भी नहीं होना है। किसी भी एग्जाम की अगर आप बात करें जहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है, कुछ ना कुछ गलतियाँ आप अननोइंगली करके आते हो, ठीक है। तो इस सिचुएशन में ये मैंने चीज़ें आपको बताई कि पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी से कितने क्वेश्चंस आप करोगे तो आप JRF सिक्योर करोगे, ठीक है।
अगर आप नेट के लिए जा रहे हैं तो अनडाउटली इसकी कट ऑफ आपकी 100 के अराउंड, 106, 104 के अराउंड होती है, तो वहाँ पे आपके क्वेश्चन नंबर्स आप और रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप ये चीज़ों की क्लैरिटी हुई होगी आपको कि part A, part B, part C से कितने क्वेश्चंस आपको करने हैं, और वो एक रफ एस्टिमेट आप अपने दिमाग में लेके जाएंगे। बट प्लीज़ मेक श्योर कि आप ये प्री डिसाइड ना करें कि पार्ट बी और पार्ट सी से कितने करें हैं, आप एग्रीगेट स्कोर के बारे में सोच के जाएँ, ठीक है। और इस तरीके से इतने क्वेश्चंस अगर आप अटेम्प्ट करेंगे तो आसानी से आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी इसको दिमाग में रखिएगा, एग्जामिनेशन हॉल में जाइएगा तो ज़रूर से एक बार कैलकुलेशन करिएगा। और हमारे वीडियोज़ अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, तो जब भी नया वीडियो हम अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Thanks for watching this video.